हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल Gk GSS में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 जो है उसके में अपडेट देना चाहते हैं। जो अपडेट आया है, 69,000 शिक्षक भर्ती शिक्षा मित्रों को ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी होंगे। उन शिक्षा मित्रों को ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी होंगे जिन्होंने फॉर्म भरते समय त्रुटि की थी, तो कोर्ट के आदेशानुसार उनको ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। शासन ने भी आदेश दे दिया है। क्या कहा गया हम आपको बता रहे हैं। और इसके साथ साथ एक चीज़ और बता दें कि न्यूनतम अर्हता अंक के बिना शिक्षक भर्ती परीक्षा को चुनौती दी गई है कि न्यूनतम अंक जो है वो घोषित किया जाए, कि न्यूनतम अर्हता अंक क्या होगा उसमें घोषित किया जाना चाहिए। तो हम आपको बता रहे हैं पहले शिक्षा मित्रों से संबंधित सूचना के बारे में। 69,000 शिक्षक भर्ती के आवेदन में गलती करने वाले शिक्षा मित्रों को कोर्ट के आदेश के बाद परीक्षा में शामिल किया जाएगा। इस आशय का आदेश शासन से भी आ गया है। शासन की ओर से मिली छूट का लाभ लगभग 700 शिक्षा मित्रों को मिलेगा। विशेष सचिव चंद्रशेखर की ओर से SCERT के निदेशक सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को भेजे पत्र में आवेदन में गलती करने वाले अहर शिक्षा मित्रों को ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी करने का निर्देश दिया गया है। जो पात्र हैं शिक्षा मित्र उनको ही प्रवेश पत्र जारी करने का निर्देश दिया गया है। सहायक अध्यापक भर्ती के आवेदन शिक्षा मित्रों ने गलती से योग्यता कॉलम नहीं भर सके थे, इस कारण से शिक्षा मित्रों को आयु सीमा में छूट का लाभ नहीं मिला और आवेदन निरस्त हो गए। सचिव परीक्षा नियामक अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि शासन का आदेश मिलने के बाद अब ऐसे अभ्यर्थियों को ऑफलाइन प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। मतलब जो अहर हैं और आयु सीमा में उनको छूट नहीं मिली थी, उसके अनुसार अब उनको छूट मिलेगी और वो इस परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। और दूसरी जो न्यूज़ है कि न्यूनतम अर्हता अंक के बिना शिक्षक भर्ती परीक्षा को चुनौती। शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 में न्यूनतम अर्हता अंक घोषित किए बिना परीक्षा कराने को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है। कोर्ट ने इस मामले में बेसिक शिक्षा परिषद और प्रदेश सरकार से 3 दिन में जवाब मांगा है। अनूप सिंह और 23 अन्य की याचिका पर न्यायमूर्ति प्रकाश पाडिया सुनवाई कर रहे हैं। याचिकागण की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता RK ओझा का कहना था कि शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 आयोजन 6 जनवरी को किया जाएगा, मगर परीक्षा से पूर्व न्यूनतम अर्हता अंक घोषित नहीं किया गया, जबकि इससे पूर्व आयोजित परीक्षा में न्यूनतम अर्हता अंक पहले से ही घोषित कर दिया गया था। इस संबंध में 1 दिसंबर 2018 को सर्कुलर जारी किया गया है, उसको चुनौती दी गई है। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारे हर वीडियो का लेटेस्ट अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आने वाली हर वीडियो का हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सकें। तो फ्रेंड्स, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।